नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki, मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। और 2024 लोकसभा चुनाव की कहानी को लेकर के सबसे बड़ा ट्विस्ट आज इस खबर में आया है mayavati के जन्मदिन पर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से। और अपने जन्मदिन पर क्या mayavati ने रिटर्न गिफ्ट दिया और किसको दिया, कौन सी पार्टी को दिया, आज सबसे पहले हम इसी की चर्चा करेंगे। mayavati ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान कर दिया कि 2024 के चुनाव में वो किसी के साथ गठबंधन नहीं करने जा रही है, उनकी पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी। और इसकी उन्होंने वजह भी बताई, कहा गठबंधन करने से हमको नुकसान होता है, वोट ट्रांसफर नहीं होता, हमारा वोट शेयर कम हो जाता है। आप सब जानते हैं, लगातार हम भी इस प्रोग्राम में कई दिनों से बात कर रहे थे कि congress पार्टी की एक कोशिश थी लगातार कि mayavati के साथ कोई समझौता हो जाए या mayavati को इस इंडिया अलायंस के अंदर ले आया जा सके, लेकिन mayavati ने congress पार्टी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। अखिलेश यादव इस बात को लेकर पहले से ही नाराज थे या अनमने थे, आज वो जाहिर तौर पर बहुत खुश होंगे। mayavati ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया कि इस चुनाव में वो किसी के साथ नहीं जा रही हैं और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी अच्छी खबर होगी। आज आ, mayavati ने जिन शब्दों के साथ नवाजा अखिलेश यादव को, वो भी आपको बताएगा कि उनके मन में आखिर इस गठबंधन के लिए और खास तौर पर समाजवादी पार्टी के लिए क्या भावना है। उन्होंने कहा कि सपा प्रमुख गिरगिट की तरह हमारे लिए रंग बदलते हैं। क्या mayavati ने 2024 की सबसे बड़ी खबर आज सुना दी है और 2024 के नतीजे को लेकर के भी आज उन्होंने हेडलाइन बना दी है, इसी पर हम सबसे पहले बात करेंगे। हमारे साथ Kahani Kursi के मेहमान जुड़े हुए हैं हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, राहुल महाजन जी, समीर जौगांवकर साहब, बहुत स्वागत है आप तीनों का। mayavati ने 2024 की सबसे बड़ी खबर क्या बना दी हर्षवर्धन जी?
नहीं, अगर ये स्थायी खबर है तो निश्चित तौर पर, क्योंकि mayavati अगर अकेले चुनाव लड़ने जा रही हैं तो उत्तर प्रदेश तो विपक्ष के लिए पूरी तरह से संभावना शून्य हो जाएगा। देश के कई राज्यों में विपक्षी गठजोड़ के लिए मुश्किल होगी, उसमें महाराष्ट्र शामिल है, उसमें पंजाब शामिल है, उसमें राजस्थान शामिल है और कुछ हद तक छिटपुट दूसरे राज्यों में भी वहां उतना प्रभाव नहीं दिखेगा, लेकिन छिटपुट वहां भी वो शामिल हो जाएगा कि विपक्ष के लिए संभावनाएं क्षीण होंगी। अब सवाल यह है कि आज तो कई तरह की लखनऊ के गलियारे में कई तरह की चर्चा थी कि कहीं ऐसा ना हो अखिलेश जी सुबह सुबह उठें, डिंपल जी को कहें कि चलो तैयार हो जाओ, चलो बुआ जी से प्रणाम करते हैं और थोड़ा उनको जन्मदिन की शुभकामना दे आते हैं। अच्छा, मकर संक्रांति भी एक खिचड़ी का अवसर था तो बढ़िया तिलकुट वगैरह लेके जाते तो शायद कुछ बनती बात। अब उन्होंने सोशल मीडिया पर तो जन्मदिन की शुभकामना दी, लेकिन mayavati जी ने जिस तरह की प्रतिक्रिया दे दी, इसका सीधा सा मतलब हुआ अभी थोड़ी देर में या थोड़ा थम के या हो सकता आ ही गई हो, वो प्रतिक्रिया आ जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों खेमे तय हो गए। और जब ये नेता बोलते हैं ना, देखिए भारतीय जनता पार्टी congress के नेता बोलते हैं तो उनके वर्कर रिएक्ट थोड़ा, मतलब जिसको कहते हैं ना, सलीके से करते हैं। जब mayavati जी बोलती हैं, अखिलेश यादव बोलते हैं, तो इनका वर्कर जो है ना वो अगर समझाने के लिए कहें तो शिवसेना स्टाइल में रिएक्ट करता है। तो उसी तरह से अब दोनों के वर्कर रिएक्ट करेंगे। और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए तो सचमुच जिसको कहते हैं ना कि बैठे बिठाए एकदम कुछ नहीं था, लेकिन ऊपर से एकदम बढ़िया भूखे बैठे हुए तो सारे फल झोली में आ गए, तो कुछ उस तरह की स्थिति हो गई है उत्तर प्रदेश में। जो भारतीय जनता पार्टी का मिशन 75 मिशन 80 था, उसके लिए ये सबसे बड़ी खबर है।
लेकिन आपने ये क्यों कहा कि अगर ये स्थायी खबर है तो आपको कोई शक है या आपको अभी भी लगता है कि mayavati रुख बदल सकती हैं?
देखिए, मुझे हमेशा जब बहुजन समाज पार्टी की राजनीति दे, देखनी समझनी होती है तो मैं कांशी राम जी को याद करता हूं। वो कहते हैं कि छोटे हित के लिए, छोटे समय के लिए भी कोई लाभ हो रहा हो तो तुरंत ले लीजिए, क्योंकि हमारी पार्टी कोई ऐसी पार्टी नहीं है जिसका कोई बहुत, कोई वो उसको उस तरह से कहते थे हम जिस जाति को प्रतिनिधित्व करते हैं वो कोई बहुत बड़े लोग नहीं है, हमारा कोई सामंती ऐसा नहीं है, हम कोई परंपरागत तौर पर नहीं, तो हमें जहां हित मिले, जहां सत्ता मिले वहां तुरंत लपक लेना है। अब अगर कांशीराम जी की वो बात याद करें तो क्या mayavati अकेले लड़के कुछ पाएंगी तो कुछ नहीं पाएंगी, लेकिन अगर उस गठजोड़ में जाएंगी तो कुछ सीटें हासिल कर सकती हैं। तो क्या mayavati वो कहेंगे कि शॉर्ट टर्म वाला पहले ले लो, उसके बाद फिर राजनीति कर लेंगे। कोई ऐसा तो है नहीं कि वो बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर आए वो सांसद वो बदल जाएंगे। कोई राजस्थान तो है नहीं कि छह विधायक जीते थे और छह के छह वो चले जाएंगे। तो मुझे लगता है कि एक ये विंडो भी हमेशा हमेशा होती है। और जब बहुत आप टफ बार्गेनर होते हैं, जैसे आप अगर ध्यान से देखिए तो अभी दो लोग बड़े कैसे मिल रहे हैं। अभी वो तस्वीर आई थी उसमें आ, वो खड़गे जी वो बढ़िया मफलर वफलर लपेटे हुए बढ़िया सा अच्छे से थे, और बगल में बिना मफलर के केजरीवाल जी कितने सुंदर लग रहे हैं दोनों लोग। दोनों लोगों में कितना मतभेद था, लगता था congress केजरीवाल तो कभी आ ही नहीं सकते। देखिए दोनों एक साथ है। अब ममता जी किनारे हो गई, अखिलेश जी किनारे हो गए, उद्धव जी किनारे हो गए, यहां तक कि नीतीश जी भी बेचारे कभी कोई किनारे किनारे लगने लगते हैं। लेकिन केजरीवाल कह रहे हैं ना, हम तो राघव चड्ढा को लेकर आए हैं, उधर से केसी गोपाल वेणुगोपाल आ गए। तो एक तरह से देखिए जो जब ज्यादा लड़ते हैं ना तो उनके मन में इच्छा होती है कुछ हमारे मन का हो जाए तुरंत हाथ मिला ले। तो कहीं कुछ वो वाली मना स्थिति नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूं अगर ये स्थायी समाचार है तो भारतीय जनता पार्टी के दिन, ये उत्तरायण के दिन इससे सुंदर खबर नहीं हो सकती।
समीर जी, mayavati ने हालांकि बड़ा स्पष्ट किया उन्होंने कि हम ये फैसला क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे हमारा अनुभव है। वो ये बताता है कि हमको कभी फायदा नहीं हुआ गठबंधन की राजनीति करके, ऐसे समझौतों से हमें कभी वोट नहीं मिलता दूसरी पार्टी का। उन्होंने समाजवादी पार्टी का भी जिक्र किया और उन्होंने खैर अखिलेश यादव के लिए बहुत से और शब्द भी कहे, गिरगिट भी कहा उनको, जिस तरीके से वो हमको लेकर के अपने बयान देते रहे हैं। लेकिन आपको लगता है कि शायद ये दो हज़ार चौबीस के लिहाज से यूपी सबसे बड़ा राज्य और वहां की सबसे बड़ी खबर है?
निश्चित रूप से पिछले कुछ समय से चल ही रहा था कि mayavati को इंडिया गठबंधन में शामिल किया जाएगा। congress चाह रही थी कि mayavati इंडिया गठबंधन का हिस्सा बने, अखिलेश उसका विरोध कर रहे थे। अखिलेश इस बात को भी जानते थे कि mayavati अगर नहीं आएगी तो उन्हें समस्या बड़ी होगी और congress के लिए ज़्यादा बड़ी समस्या आती थी। congress चाहती थी कि ममता mayavati अगर आ जाएंगी तो पिछली बार जो पाँच और दस सीटें रही है, हो सकता है सीटों में कुछ ज़्यादा गैप आ जाए, ज़्यादा सीटें आ जाए और भारतीय जनता पार्टी को नुकसान उठाना पड़े। मुझे लग रहा है फिलहाल ये जो खबर आई है उत्तर प्रदेश के अंदर, ये निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक राहत की खबर है, क्योंकि mayavati किसी भी गठबंधन का हिस्सा अगर बन जाती है, अखिलेश के साथ जुड़ जाती है, congress के साथ जुड़ जाती है, तो निश्चित रूप से उसका वोट ट्रांसफर होता है। और आज वो बारह परसेंट के वोट बैंक पर खड़ी है, भले विधानसभा में उसका एक विधायक हो या कहे कि पिछली बार लोकसभा में अखिलेश के साथ लड़कर दस सीटें जीती थी उसने, mayavati का वोट बैंक ट्रांसफर होता है अन्य दलों को, ये mayavati ने बहुत स्पष्ट कहा है और ये अन्य पार्टियां भी जानती है कि mayavati का कहने पर उनका जो कोर वोट बैंक है वो दूसरे पार्टी को चला जाता है और बेनिफिट होता है गठबंधन को। उत्तर प्रदेश के अंदर mayavati भले ही अगर आप पिछले दस साल की राजनीति देखें तो mayavati बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं है। दो हज़ार चौदह के बाद वो कम होते गए और दो हज़ार उन्नीस के बाद तो लगभग उन्होंने घर से निकलना बंद कर दिया, कोई बड़ी रैली नहीं गई, संगठन स्तर पर उन्होंने काम नहीं किया। अपने भतीजे को उन्होंने बसपा का एक प्रकार से कमान देने की घोषणा कर दी थी। आज उन्होंने कहा भी कि मैं अभी राजनीतिक संन्यास नहीं ले, नहीं ले रही हूँ, जिस तरह से खबरें चल रही है कि मैंने संन्यास लेने की घोषणा की है। मुझे लग रहा है आज mayavati को इस बात की भी घोषणा करनी थी कि वो लोकसभा चुनाव लड़ेगी और लोकसभा में जाएंगी। वो भी एक ज़्यादा बड़ी अच्छी खबर होती है अगर mayavati इस बात की घोषणा करती कि वो लोकसभा चुनाव लड़ने वाली है दो हज़ार चौबीस का। उन्होंने इस बात की घोषणा नहीं की है, लेकिन निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के राहत की खबर है। लेकिन देखना होगा कि mayavati का अब वोट बैंक कितना बचा है। देखिए, मुझे लगता है कि मुस्लिम वोट बैंक जो बड़ा एक mayavati के साथ जुड़ा रहा है, वो यह बात समझ चुका है कि mayavati लगभग अब मैदान से बाहर हो चुकी है। जिस तरीके से दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के अंदर एक बड़ा वोट बैंक इनके बीच बटा था और उसके बाद जब विधानसभा चुनाव हुए थे दो हज़ार बाईस के उत्तर प्रदेश के, उसमें मुसलमान वोट बैंक जिस हिसाब से अखिलेश के साथ चला गया है, जिसके कारण अखिलेश की इतनी सीटों की संख्या बढ़ गई थी।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि अब mayavati के पास उतना वोट बैंक रहेगा, ये देखने वाली बात होगी। मुझे लगता है मुस्लिम वोट बैंक जो mayavati के साथ जुड़ा था वो निश्चित रूप से अब अखिलेश और congress के पास जाएगा। mayavati का जो कोर वोट बैंक है जाटव, मुझे लग रहा है वही सिर्फ mayavati के साथ रहेगा और उससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। फिर भी भारतीय जनता पार्टी के लिए एक राहत की खबर है अगर mayavati लड़ने का फैसला करती है तो।
आपने जिस मुस्लिम वोट बैंक की बात की, आज बड़ा संभल करके बैलेंसिंग एक्ट भी mayavati जी करती हुई दिखाई दी हैं। उन्होंने राम मंदिर की, की बात भी की तो साथ साथ बाबरी मस्जिद का नाम भी लिया। एक बार सुनते हैं mayavati की प्रेस कॉन्फ्रेंस आज किस ढर्रे पर चल रही थी, उसके बाद राहुल जी मैं आता हूं।
हमारी पार्टी लोकसभा 22 जनवरी को राम मंदिर को लेकर जो भी कार्यक्रम होने के लिए जा रहा है उसका हमारी पार्टी को कोई भी ऐतराज नहीं है, उसका हम स्वागत करते हैं। और आगे चलकर, और आगे चलकर जब बाबरी मस्जिद को भी लेकर ऐसा कोई प्रोग्राम होता है तो फिर उसको भी लेकर हमारी पार्टी को कोई भी ऐतराज नहीं होगा, उसका भी हम स्वागत करेंगे।
विपक्ष के इंडिया गठबंधन को लेकर जिस प्रकार से सपा मुखिया ने एक सोची समझी रणनीति के तहत बीएसपी के लोगों को गुमराह करने के उद्देश्य से कुछ ही घंटों के अंदर बीएसपी प्रमुख के प्रति गिरगिट की तरह अपना रंग बदला है, तो उससे भी पार्टी के लोगों को जरूर सावधान रहना है। इसके साथ ही पिछले महीने पार्टी की ऑल इंडिया की बैठक में आम सहमति से श्री आकाश आनंद को मैंने अपना एकमात्र उत्तराधिकारी घोषित किया था। तो उसके बाद से बीच-बीच में अब मीडिया में ये भी फर्जी व गलत खबरें प्रचारित की जा रही हैं कि ऐसा लगता है कि अब बीएसपी प्रमुख जल्दी ही राजनीति से संन्यास लेने वाली है, जिसमें रत्ती भर भी सच्चाई नहीं है। जबकि मेरी जिंदगी का आखिरी सांस भी पार्टी को मजबूत बनाने में ही लगा रहेगा। इस किस्म की फर्जी व गलत खबरों से भी पार्टी के लोगों को गुमराह नहीं होना है। चुनाव को लेकर यहाँ मैं ये बात भी फिर से स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि हमारी पार्टी देश में जल्दी ही घोषित होने वाले लोकसभा के ये आम चुनाव यहाँ गरीबों एवं उपेक्षित वर्गों में से विशेषकर दलितों, आदिवासियों, अति पिछड़े वर्गों, मुस्लिम व अन्य धार्मिक अल्पसंख्यक समाज के लोगों के बलबूते पर ही पूरी तैयारी व दमदारी के साथ अकेले ही लड़ेगी। और इन्हीं के बलबूते पर ही हमने सन 2007 में यहाँ आबादी के हिसाब से देश के सबसे बड़े प्रदेश उत्तर प्रदेश में अकेले ही चुनाव लड़कर फिर अपनी पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार भी बनाई थी। इसलिए अपने इस अनुभव को भी खास ध्यान में रखकर हमारी पार्टी लोकसभा के ये आम चुनाव अकेले ही लड़ेगी तथा देश की जातिवादी, पूंजीवादी, संकीर्ण व सांप्रदायिक सोच रखने वाली सभी विरोधी पार्टियों से अपनी दूरी बना के रखेगी। अर्थात हमारी पार्टी यहाँ किसी भी गठबंधन व पार्टी के साथ मिलकर ये चुनाव नहीं लड़ेगी।
तो मायावती जी ने घेरा तो सबको, लेकिन ये तो बिल्कुल साफ है कि इसका फायदा आज उनकी उनके इस ऐलान का किसको होने जा रहा है।
देखिए, अगर ये जैसे बोला गया कि मायावती का ये कहना है कि उनका वोट जो है किसी को ट्रांसफ़र हो जाता है अगर वो अलायंस करती हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
देखिए, अगर हम 2014 से 2019 के दो चुनावों को देख लें तो बीएसपी का वोट शेयर जो 2014 में लगभग 19.6 था, वो 2019 में 19.2 के आसपास गया था। तो वहाँ पे कोई ट्रांसफ़र नहीं हुआ था। लेकिन समाजवादी पार्टी का जो वोट शेयर था वो बाईस दशमलव कुछ से जो है अठारह दशमलव कुछ पर पहुँच गया था। तो समाजवादी पार्टी को ज़्यादा घाटा हुआ था इस अलायंस से, जबकि mayavati को ऐसा कोई घाटा नहीं हुआ था। लेकिन हम पूरी अगर राजनीति देखें, अगर हम उत्तर प्रदेश में मुस्लिम, जाटव, यादव और जाट वोट मिला लें तो इकतालीस फीसदी का वोट बैंक है। और इसी कारण से ये माना जाता है कि अगर ये अलायंस होता बीएसपी, समाजवादी, congress और आरएलडी वगैरह का, तो शायद एक बड़ी फोर्स जो है के तौर पर वो सामने आते। लेकिन ऐसा अगर नहीं होता है, देखिए mayavati, पहली बात यह है कि बीएसपी पे विश्वास करना बहुत मुश्किल है, जैसे कि हर्षवर्धन बोल रहे थे, वो कभी भी पलट सकती पार्टी ऐसी है। उसने ये अपने पिछली बार, पिछली जो उनकी चुनावी रणनीति रही है, चुनावों के बाद सरकार में जब वो रही हैं, जिस तरह से उन्होंने काम किया है, उससे ये साफ दर्शा मतलब हमें समझ आता है कि वो कभी भी किसी भी ओर जो है पलट सकती पार्टी, ऐसी पार्टी है जो कभी भी पलट सकती है। तो ऐसे में mayavati जो अभी कह रही हैं वो क्या केवल दबाव के कारण या सीटों के दबाव के को बढ़ाने के लिए कह रही हैं या फिर सच में कह रही हैं, ये देखने वाली बात है। और अगर बीएसपी ये चुनाव जो है लोकसभा का अकेले लड़ती है तो वो और नीचे जाएगी। देखिए 2007 से उसका लगातार ग्राफ जो है नीचे जाता रहा है और अब वो स्थिति है जब mayavati ने अगर ये चुनाव अकेले लड़ा तो बीएसपी की और बुरी हालत होगी उत्तर प्रदेश में।
तो अब नहीं, उनके लिहाज से क्या बेहतर होगा?
देखिए, उनको तो अलायंस में लड़ेंगे तो बेहतर होगा।
ठीक है,
हमने देखा है 2019 में जब अलायंस हुआ तो उनको 10 सीटें मिली और समाजवादी पार्टी का वोट भी उनकी तरफ शिफ्ट हुआ, यादव वोट भी शिफ्ट हुआ। दूसरी तरफ एक और जो फायदा उनको हुआ, उन्होंने बहुत सारे मुस्लिम कैंडिडेट खड़े किए जिससे मुस्लिम मुस्लिम वोट भी उनकी तरफ आया, चाहे वो congress का हो चाहे समाजवादी पार्टी का हो। तो बीएसपी को तो इस अलायंस में जाने से फायदा है, लेकिन अगर वो अकेले लड़ने की, अब जो भी उनकी मजबूरी है इस चीज़ को लेकर, कई बार मजबूरियां ज़रूरी नहीं है राजनीतिक हों, दूसरी तरह की मजबूरियां होती हैं, तो अगर वो इस तरह के किसी भी गठबंधन में नहीं रहती है तो उनका प्रॉस्पेक्ट, बीएसपी का प्रॉस्पेक्ट उत्तर प्रदेश में तो मुझे नहीं लगता कुछ है।
उनकी राजनीति क्या समझ में आ रही है आपको mayavati की?
नहीं, देखिए, मुझे लगता है कि इसको बहुत साफ साफ देखा जाना चाहिए और mayavati कोई नई राजनीति नहीं कर रही है। कम से कम मेरे ध्यान में जब से है कांशीराम जो है mayavati जी की, उनकी यही राजनीति रहती है, वो इसी तरह से बोलते हैं। उनके शब्द इससे जरा सा भी कोमल, थोड़ा हृदय को अच्छे लगने वाले नहीं होते हैं। वो कई बार तो लोग मजाक भी करते हैं ना कि आप बहुत आगे कह के मतलब बड़े सम्मान के साथ दो शब्द नवाज देती हैं। तो मुलायम सिंह जी के लिए भी आप याद करिए तो वो ऐसे ही बोलती थी, सब कुछ लिखा हुआ होता था, ऐसे ही बोलती थी मुलायम सिंह जी के लिए भी। लेकिन एक समय में मिले थे मुलायम सिंह यादव और कांशीराम एक दूसरे से लड़के मिले। फिर अभी तो समझौता किया ही था अखिलेश यादव और mayavati ने। ये दरअसल अपनी अपनी तैयारी है अपने वर्कर को मजबूत रखने की। और mayavati का इस वक्त सबसे बड़ा संकट गठजोड़ नहीं है। mayavati का इस वक्त सबसे बड़ा संकट ये नहीं है कि वो दो चार छह दस सीटें जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी। उसका सबसे बड़ा संकट है कि उसका एक जो बहुत शानदार वोट बैंक है, जो mayavati के कहने पर कुछ भी करने को तैयार हो जाता है, जो किसी भी पार्टी में सचमुच वोट शिफ्ट करा देती है, क्या वो वोटर mayavati जी के साथ 2024 के लोकसभा चुनाव में खड़ा रहेगा? उसकी ये पोस्चरिंग है। और मेरा ये मानना है कि ये गठजोड़ तो किसी भी वक्त तो कर लेंगे। अगर चुनाव घोषित हो गया, सब सीटें तय हो गई और उसके बाद एक दिन वो कहें कि नहीं नहीं, अगर गठजोड़ वाले चाहें तो हम गठजोड़ कर सकते हैं, ये पूरा गठजोड़ दौड़ा हुआ बहुजन समाज पार्टी के कार्यालय पहुंच जाएगा, mayavati जी के सामने पहुंच जाएगा। वो अपनी ये ताकत जानती हैं, लेकिन जिस ताकत, जिस वजह से वो ताकत है, उसको थोड़ा सा वो कमजोर पा रही हैं। उनको दिख रहा है कि पहली बार बसपा के वोटर का मोरल बहुत डाउन है, तो उनकी कोशिश यही है कि एक तो अपने वर्कर को इतना स्ट्रांग करें कि अगर कल को बार्गेन हो तो 80 में से 40 सीटें, 30 सीटें, 35 सीटें वो बहुजन समाज पार्टी के पाले में उनको गठबंधन में मिले, और अगर गठजोड़ में नहीं मिलती है तो वो अपनी ताकत इस तरह से बढ़ाएं कि उनकी कोशिश होगी कि ये वाला जो चुनाव होगा, चूंकि आमने सामने का चुनाव होगा, तो उस चुनाव में अपने मजबूत वोट बैंक के साथ आए।
जी।
और देखिए एक बात समझिए, बसपा की जो राजनीति है, मैं नहीं मानता हूं कि वो ये चुनाव हार जाएं या सीटें न मिले तो एकदम से राजनीति खत्म हो जाएगी। mayavati अगर इस तरह से रहेंगे और आकाश आनंद जिसको उन्होंने अपना उत्तराधिकारी बनाया है, अगर वो राजनीति में एक कहें कि लॉन्ग टर्म विजन लेकर चलते हैं, तो हो सकता है कि 24 के बाद बहुजन समाज पार्टी की राजनीति आपको नए सिरे से खड़ी होती हुई दिखे।
तो अब अभी वो जो जो कुछ भी अखिलेश यादव जी के लिए कह रही हूँ, आज उनको गिरगिट बुलाया है, आ, उनको उनकी वो हमारे लिए जो है आ, कभी कुछ बोलते हैं कभी कुछ बोलते हैं, सब आड़े नहीं आने जा रहा अगर कल को उनका फैसला पलटना।
नहीं नहीं, कतई नहीं आएगा, कतई नहीं आएगा। मतलब मुझे लगता है कि ये ठीक उसी तरह से आप समझिए कि वैसे तो नेता लोग करते ही हैं, लेकिन भाई घर में भी ना एक दूसरे को थप्पड़ मार देते हैं, कुछ कह देते हैं, फिर कल को लगता है चलो ठीक है भाई हम लोग साथ साथ हैं तो कोई दिक्कत नहीं, तो कुछ उसी तरह का है। और मैं फिर से कह रहा हूं, चूंकि दोनों को अपनी स्थिति पता है ना, उत्तर प्रदेश में अगर ये दोनों तीनों एक साथ नहीं आएंगे तो उनके लिए बड़ा संकट खड़ा होने वाला है लगभग।
दोनों ही लेकिन ये दावा करते हैं, अखिलेश यादव भी पहले कह चुके हैं कि भाई उनका वोट हमको नहीं मिलता, हम बड़ा पछताए समझौता करके साथ में।
देखिए, अगर वोट नहीं मिल रहा होता तो भारतीय जनता पार्टी की सिर्फ सीटें ही नहीं, मतलब इकहत्तर से बासठ हो गई, तिहत्तर से चौसठ हो गई, सिर्फ इतना भर नहीं है, कई जगह मत का अंतर जो था वो भी घटा है। ऐसा नहीं है कि बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी एक साथ आते तो, लेकिन चूंकि इनके वर्कर की एक समस्या है, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का वोटर बहुत अगर स्पष्ट तौर पर कहें तो यादव और दलित, दलितों में भी जो जाटव, जो mayavati जी की जाति है, उनके बीच संघर्ष बहुत है। जमीन का संघर्ष है, जो आसपास के इलाके में कहें कि प्रभुत्व का संघर्ष है, और जो बस्तियां हैं उसमें किसी सवर्ण की हिम्मत नहीं किसी यादव बस्ती को किसी पटेलों की बस्ती कुछ कर दे, लेकिन ये जो जातियां हैं ये जरूर दलित बस्तियों के लिए कई बार बाधा बनती है, और चूंकि अगल बगल की बस्ती होती है तो वो संघर्ष बहुत ज्यादा है।
समी जी।
देखिए, इसी में मेरा कहना है 2007 में जब mayavati ने सरकार बनाई थी पाँच साल के लिए, उस पाँच साल की सरकार में समाजवादी पार्टी के वर्करों के ऊपर बहुत अत्याचार हुए थे, समाजवादी पार्टी का कहना है।
देखिए
और जब अखिलेश यादव ने 2012 में सरकार बनाई थी तो mayavati का कहना है कि हम पे बहुत ज़्यादा अत्याचार दलितों पे ज़्यादा लोगों ने किया था, समाजवादी पार्टी ने बहुत अत्याचार करवाया था। इसलिए तो 2019 में जब गठबंधन हुआ था तो आप देखिए कि मैनपुरी के मैनपुरी में जब मुलायम सिंह यादव लोकसभा चुनाव लड़ रहे थे तो mayavati प्रचार अभियान करने उनके साथ मंच साझा करने गई थी। तो यह कहा गया था कि मुलायम सिंह को तो जरूरत नहीं है मैनपुरी में mayavati को, तो वैसे ही जीत जाएंगे। तब यह कहा गया था कि नहीं, कि दोनों वर्करों के बीच में इतनी ज़्यादा कटुता है, उसको दूर करने के लिए बताना जरूरी है कि मुलायम mayavati दोनों गेस्ट हाउस कांड के बाद पहली बार स्टेज पर आए थे कि अब उनके बीच में कम से कम एक चुनाव लड़ने की सामंजस्य है। तो अगर ऊपर स्तर पर दोनों नेता मुलायम और mayavati मिल रहे हैं तो जमीनी स्तर पर भी कार्यकर्ता मिले और आपस में वोट दे, अपनी लड़ाई को उस समय के लिए भूले। उस समय बहुत मुश्किल हो गया था मुलायम mayavati के लिए कि अपने वर्कर को एक दूसरे के लिए वोट करवाने के लिए कहने के लिए। हालांकि उसमें से कई जगह वोट पड़े, कई जगह वोट बड़ा वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी की की तरफ भी शिफ्ट हो गया। तो निश्चित रूप से दोनों दलों के अंदर एक बहुत बड़ी कटुता रही है। और ऐसे में अभी चुनाव के पहले mayavati निश्चित रूप से अगर गठबंधन की तरफ से मौका मिलता है तो वो गठबंधन में जाएगी, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी के जो अब 10 सांसद, इसमें से एक सांसद को उन्होंने पार्टी से निकाल दिया है, अभी 9 सांसद है।
जी।
इन 9 सांसदों के सामने भी सबसे बड़ी चुनौती होगी कि बिना समाजवादी पार्टी के, बिना congress के, बिना गठबंधन रहे अकेले वो लोकसभा चुनाव कैसे जीतेंगे। तो मुझे लग रहा है इन सांसदों का दबाव भी mayavati पर रहेगा कि अगर लोकसभा में हमें अपनी सीट बचाना है तो आप गठबंधन में शामिल हो। मुझे लगता है कि सांसदों का दबाव mayavati पर कितना काम करता है, हो सकता है अंतिम समय में कोई गठबंधन हो और सीटों का बंटवारा हो, लेकिन ये तय है कि इस बार अखिलेश यादव mayavati को जो 2019 में सीटें दी थी कि अपने से एक ज़्यादा सीट दे दी थी, अब यह संभव नहीं होगा। अखिलेश यादव किसी भी स्थिति में 2019 के टर्म्स एंड कंडीशन पर mayavati के साथ गठबंधन नहीं करेंगे।
देखिए, अभी तो हमारे पास mayavati जी का आज का ही बयान है जिस पर हम लोग बात कर सकते हैं। अब आगे क्या होगा तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर वो अलग कि गठबंधन में शामिल नहीं हो रही हैं और सपा congress मान लीजिए एक तरफ, बीजेपी और ये एक त्रिकोणीय मुकाबला होने जा रहा है, आपको लगता है बीजेपी के लिए कितनी सीटों का ये फासला तय करने वाली खबर है?
देखिए, बड़े साफ बात है, 2014 इसका एग्जाम्पल है। बीजेपी 2014 से 2015 में 10 सीटें नीचे आ गई,
उन्नीस में।
उन्नीस में।
उन उन्नीस में सॉरी 10 सीटें नीचे आ गई थी। तो ये तो साफ है कि बीएसपी और sp के साथ आने से बहुत प्रभाव पड़ा था। और जैसे देखिए, ये बिल्कुल साफ है कि समाजवादी पार्टी का वोट बैंक जो वोट शेयर जो है वो ऊपर नीचे बहुत होता है, लेकिन mayavati का वोट बैंक वही 19 के आसपास कहीं ना कहीं घूम रहा होता है। तो अगर समाजवादी पार्टी ये कहती है कि हमें कोई फ़ायदा जो है, हमारी तरफ वोट जो है वो ब, मतलब आता नहीं है, कोई शिफ्ट नहीं होता mayavati का, तो वो सही कहते हैं। mayavati की तरफ यादव वोट जरूर समाजवादी पार्टी का, अगर आप एनालिसिस भी करेंगे 2019 और 2014 के चुनावों का, तो बीएसपी का वोट जो है वो कोई समाजवादी पार्टी की तरफ बहुत ज़्यादा नहीं मुड़ा था, लेकिन यादव वोट जो समाजवादी पार्टी का है और मुस्लिम वोट वो mayavati की तरफ मुड़ा था। तो ऐसे में mayavati को इस गठबंधन से फायदा है। अब वो किस कारण से ये गठबंधन ज्वाइन नहीं कर रही हैं ये तो खैर बाद में पता चलेगा।
अब वो कौन सा दबाव है वो बता ही दीजिए ना।
देखिए, अब बहुत सारे दबाव हैं उनके खिलाफ, बहुत सारे केसेस भी हैं, बहुत कुछ है, लेकिन अब ऐसे में जो है क्यों वो कर रही हैं और क्यों ऐसा कर रही हैं ये मुझे मुश्किल लगता है।
जी
नहीं, इस पे मेरा राहुल जी से मतभेद है। कोई भी राजनीतिक दल इतने दबाव में नहीं आएगा किसी केस वेस की वजह से चुनाव लड़ना छोड़ दे या गठबंधन करना छोड़ दे। और मायावती जी चूंकि भारतीय जनता पार्टी के साथ आकर कोई ढंग की राजनीति नहीं कर सकती, उनके लिए संकट हो जाएगा। तो इसलिए ये कहना कि सिर्फ केस की वजह से वो गठबंधन में नहीं जा रही है, मैं ये थोड़ा सा इस वाले सिद्धांत को, इस वाली थ्योरी को नहीं मान पाता। उनकी अपनी मुश्किलें दूसरी है, उनको लगता है कि समाजवादी पार्टी के साथ जाएंगे तो कहीं धीरे धीरे हमारा जो वोट बैंक है वो खत्म न हो जाए, वो वाली चिंता उनकी ज्यादा बड़ी है। और उनको बार बार ये लगता है, कई बार उनको ऐसा लगा कि भले ही हमको साथ में बुलाते हैं लेकिन उसके बाद हमारे साथ जो बर्ताव होता है, हमारे लिए जो कहा जाता है, हमारे कार्यकर्ताओं के लिए जो कहा जाता है, वो ठीक नहीं होता, वो ज्यादा प्रभावी है इसमें।
क्या आपको लगता है, मैं ये बोलना चाहूँगा, क्या आपको ये नहीं लगता कि बीएसपी अगर चुनाव अलग से लड़ती है तो बीजेपी को फायदा हो?
अच्छा
नहीं नहीं, निश्चित तौर पर फायदा होगा, लेकिन
तो बस मैं जो मेरा कहना था उतना ही है कि अगर मायावती चुनाव अलग से लड़ती हैं तो बीजेपी को काफी फायदा होगा उसका।
लेकिन ऐसा नहीं है ना, अगर ऐसा होता तो लेकिन 2019 में सपा और बसपा दोनों साथ मिलकर लड़े ना, अगर दबाव रहा होता तो वो तो बड़ा क्रूशियल इलेक्शन था, 24 से कम थोड़ी नहीं था वो तो,
और
जी
19 में तो बहुत तरह की चीजें थी। तो मुझे लगता है ये वाली थियरी काम नहीं करती है कि कोई राजनीतिक दल अपनी राजनीति छोड़ देगा इस दबाव में, वो तो और खड़ा हो जाएगा। अभी तक चलो चुप रहते, चुनाव खड़े हो जाएंगे इतने लोग ऊपर।
देखिए, मायावती जी ने जो आज ऐलान किया कि वो चुनाव में अकेले जा रही हैं, इसका इससे सबसे बड़ा झटका तो congress पार्टी की कोशिशों को लगा, क्योंकि congress को लेकर ही तमाम चर्चाएं थी कि वो मायावती को इस गठबंधन में लाने के लिए भरसक प्रयास कर रही थी। और congress पार्टी के एक नेता ने बड़ा खुलकर अभी अपना एक एनालिसिस भी दिया और उन्होंने कहा कि हम भी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव के बाद सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरने वाली है, लेकिन उसकी उतनी सीटें कम की जा सकती हैं कि अगर उसे कुछ सीटों की भी जरूरत पड़ी सरकार बनाने के लिए तो वो सहयोगी उसके साथ नहीं जाएंगे, हमारे साथ जाएंगे।